Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जॉनी उस बच्चे को पकड़ लेते तो बोलता चलो प्रिंसिपल ऑफिस चलते हैं। तभी एक लड़की वहां पे आती है और बोलते रुक जाओ, वेट करो। जॉनी बोलते क्या हुआ, क्या तुम इसके क्लासमेट्स हो? तो एपिसोड नंबर 118 की स्टार्टिंग होती है। वो लड़की बोलती है जो मेरा फ्रेंड है वो सही फील नहीं कर रहा है, मतलब ठीक नहीं है आज, इसलिए वो तुम्हारे ऊपर गुस्सा कर रहा था और रूड था। प्लीज क्या तुम इस मैटर को जाने दे सकते हो? इसीलिए बस इसी टाइम जॉनी बोलता है कि शक है, हमें अपने मैनर्स के ऊपर अटेंशन रखना ही पड़ेगा। अगर ये गुस्सा है या फिर अपसेट है तो ये कैसा एक्सक्यूज हुआ कि ये दूसरों के साथ फाइट कर सकता है। अब ये जो भी तुम्हें बोलना है प्रिंसिपल ऑफिस में बात करना है इसके बारे में। वो लड़की बोलती है मुझे माफ़ कर दो, मैं इसके लिए सॉरी बोलती हूँ। एक बहुत बड़ी सिचुएशन हुई थी आज, हम अपने स्काई फाइटिंग मिशन से आए और हम अपने टीममेट को खो दिया हमने उसमें। जॉनी बोलता है हम सभी Soul Masters हैं, हम नॉर्मल लोगों से ज़्यादा पावरफुल होते हैं, हम ऐसे अपने इमोशंस को नहीं हावी होने दे सकते अपने सर के ऊपर। वो लड़की बोलती तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, तुम्हारे पास भी फ्रेंड होंगे, उन्हें हर्ट नहीं हुआ था क्या मिशन में? जॉनी बोलते नहीं ऐसा नहीं हुआ था। जॉनी उसे ले चलते। वो लड़की बोलती है दूसरी को कि तुम जाओ और हमारे टीचर को बोलो इसके बारे में और सर को बोलना कि प्रिंसिपल ऑफिस में आना। वो लड़की बोलती है कि मैं तुम्हारे साथ ऑफिस में आ सकती हूँ। जॉनी बोलते ठीक है। जॉनी जा रहा होता है और बोलता है एग्जैक्टली हुआ क्या था, तुम्हारा फ्रेंड मरा कैसे स्काई फाइटिंग मिशन में? वो लड़की बोलती है कि हम एक मिशन में थे जिसमें हमने ड्रैगन हंट करने थे लॉन्ग वन स्टार में, हमने एक केव डिस्कवर की थी वहां पे। जॉनी बोलते तो क्या हुआ केव में, तुम्हें क्या ड्रैगन्स ने अटैक किया वहां पे? वो लड़की बोलती है मुझे भी नहीं पता, मेरे को सिर्फ यही याद है कि वहां पे बहुत ज्यादा डार्कनेस थी, वो एक ब्लैक कलर का प्लेस था, हम फ्रीज हो गए वहां पे जाते ही और उसके बाद सब कुछ रेड रेड हो गया, वेल आइस टाइप दिखी होती है उसे। तभी जो दूसरा लड़का होता है वो रेड रेड ही चलाने पड़ता है, अपने सर को पकड़ के ऐसे ही मतलब पागल हो जाता है एक तरह से। जॉनी बोलता है ऐसा लग रहा है कि इसे अभी भी डर है जो उसने मेरे के ऊपर किया, मतलब मेरे को लग रहा है इंटेंशनल होगा। क्या तुमने इसे मिलिट्री में रिपोर्ट किया, क्या तुमने फाइंड करने की कोशिश की कुछ और ज्यादा वहां पे? वो लड़की बोलती है हमने बोला था उन्हें और वापस पर हम कुछ भी मतलब, मतलब वापस गए थे वहां पे पर हमें कुछ भी नहीं मिला। वो जो बच्चा होता है वो पागल ही हो जाता है एक तरह से, जोर जोर से रेड और ऐसे ही बोल रहा होता है। जॉनी बोलता है कि इसे मेडिकल रूप में लेके जाओ, ये कुछ ज्यादा ही गुस्से से सफर कर रहा है। वो लड़की बोलती है शुक्रिया ब्रदर। जॉनी सोच रहा होता है ऐसा बोला जाता है, मतलब जितनी बुक्स है वो यही बोलते हैं कि जो युआन ड्रैगन है वो सिर्फ फाइट ही कर सकते हैं और उनके पास इतनी इंटेलिजेंस नहीं होती है, पर एक क्रिएचर जिसके पास माइंड है वो वहां पे है। फिर ऐसे में एक हफ्ते के बाद का सीन दिखाता है, लान जॉनी ने अपनी फोर्जिंग को फिनिश कर लिया था और अपना वेल आर्मर जो था वो लेवल 2 का बना लिया था अपने सभी फ्रेंड्स के लिए और खुद के लिए। अभी टाइम था इसका सैनलो प्लेनेट में दोबारा जाने के लिए, ब्रेक थ्रू करने के लिए। जॉनी ऐसे बैठा होता है और सोच रहा होता है 3 ब्लैक बैजेस और 500 पर्पल बैजेस, मैं श्योर नहीं हूँ कि ये काफी होंगे। वेल काफी नहीं होंगे, ये क्या खरीदने लगा ये। फिर हमें एक्सचेंज सेंटर का सीन दिखाया जाता है, वहाँ पे वो होती है बाई जुजू, बोलते जॉनी तुम यहाँ पे आ गए हो, जो न्यू बैच है वो अभी भी पहुंच गया है। जॉनी बोलते ठीक है चलो चलते हैं, हम देख के आते हैं। तभी हमें स्पेशल एक्सचेंज एरिया का सीन दिखाया जाता है। जाय बोलते है कि सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो। जॉनी बोलते जाओ बाओ आओ और हमारी हेल्प करो इस टाइम, मतलब फिर बोलता है वो कि सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो। जॉनी बोलते तुम जितना मर्जी खर्चवा सकते हो हमसे, अगर हमारे बजट में होगा तो हम खरीद लेंगे। जाबा बोलता है कि यहाँ पे तो कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, पर अगर चीजें एटर्नल ट्री से होंगी तो मैं लूंगा ही उन्हें। जो एटर्नल ट्री है वो ट्रू ओरिजिन है इस प्लेनेट का, मतलब उसी से ये प्लेनेट बना एक तरह से। हर चीज जो है उससे बनती जो है, मतलब ट्री से, वो डिवाइन होती है। मैं सिक्स एटर्नल फ्रूट्स लेता हूँ। फिर वो ऐसे ही बाय कर रहा होता है और बोलता है ये इतना बुरा नहीं है, मिथिकल आइस एनीज, ये इतना भी ओल्ड नहीं है, पर मैं ध्यान दे सकता हूँ, इसका मतलब रख सकता हूँ ये भी। वो ऐसे खरीद रहा होता है। जॉनी सोच रहा होता है पीस फक, जॉनी सोच रहा होता है बीस पर्पल बैजेस इसने खर्च भी दिए, ये तो काफी होता है एक एंटी मैटर मिसाइल को खरीदने के लिए। फिर ऐसे लास्ट में जाओबाओ की हेल्प से लांस जॉनी ने टोटल में थ्री हंड्रेड पर्पल बैजेस खत्म कर दिए। जाओबा बोलता है कि इन्हें भी लोड अपने साथ लेके जाओ, बाकी चीजें खरीदने लायक नहीं है। जॉनी बोलता है क्या तुम श्योर हो कि ये मेरी ब्रेक थ्रू में हेल्प कर सकते हैं? जाओबा बोलता है अगर तुम इस एलिक्सर ऑफ लाइफ को यूज करोगे तो वो काफी होंगे, अगर तुम यूज नहीं करना चाहते एलिक्सर ऑफ लाइफ को तो जो ten thousand year old velvet chrysanthemum, पता नहीं क्या कुछ नाम है, मतलब कोई सा हर्ब, ये तुम्हारी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सकता है ब्रेक थ्रू के लिए। अगर तुम इसे कंबाइन करोगे हंड्रेड थाउजेंड ओल्ड इन्फर्नल ऑर्चिड और आइस वगैरह कुछ प्लांट होता है उसके साथ, तो मैं श्योर कर सकता हूँ कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी तुम्हारे ब्रेक थ्रू में। जॉनी ये सुन के हैरान होता है और ऐसे रो रहा होता है और बोलता है मुझे पता नहीं कि वो बेचेंगे इन चीजों को, पर अगर बेचेंगे तो मुझे लगता है कि मैं उन्हें खरीद नहीं पाऊंगा। बाइजुजू वेल स्माइल करती है और बोलती है कि तुम तो इस तरह से पूरे प्लेनेट को खरीद लोगे, तुम्हारे पास काफी बैजेस नहीं है, मेरे पास कुछ बचे हैं, मैं तुम्हें दे सकती हूँ, ये इतना भी नहीं है, मतलब मैं इतना तो कर ही सकती हूँ। जॉनी बोलता है जुजू, वो उसे हक कर लेता है। वेल गाइज अभी अडल्ट बनने लगे हैं तो अभी फाइनली रिलेशनशिप में आ सकते हैं। वेल क्यूट है पैनल, चलो किसी को तो मिली, ये दुख क्यों नहीं खत्म होता। भाई जुजू बोलते जॉनी क्या तुम थक गए हो क्या, मेरे को लग रहा है ऐसा। जॉनी बोलते नहीं मैं थका नहीं हूँ, मेरे पास कुछ प्रॉब्लम्स है जो अभी मैंने सॉल्व नहीं की हैं। जॉनी बोलता कि चलो जब मैं इनर कोर्ट में चला जाऊंगा और मेरे डैड वापस आ जाएंगे, मैं घर जाऊंगा और उनसे पूछ लूंगा, शायद ये वही कि जो बड़े फरी मतलब इसे सच पता लग रहे हैं कि एक्चुअल में किसका बच्चा है वो पूछना होगा। बाइजुजू बोलती है हाँ ज्यादा मत सोचो, अगर तुम सच्ची मुझे आंसर चाहते हो तो जब तुम्हारे फादर वापस आएंगे उनसे पूछना, तुम ज्यादा इंपॉर्टेंट हो हमारे लिए, तो तुम्हें अपना ध्यान रखना ही पड़ेगा। जॉनी बोलता चिंता मत करो मैं रखूंगा। जाबा ने अपनी आंखें ढकी होती हैं, वो ऐसे सोच रहा होता है कि मैं नहीं देख रहा हूँ कुछ भी, मैंने कुछ नहीं देखा। फिर ऐसे हमें टांग जैनो के ऑफिस का सीन दिखाया जाता है। टांग जैनो बोलता है क्या एक थाउजेंड ईयर ओल्ड वेल नहीं hundred thousand year velvet well plant और ऐसे मतलब जितने प्लांट्स होते हैं वो, तुम क्या सोच रहे हो हमारा जो ट्रेजर हब्स है वो वेजिटेबल है, तुमने तीन मांगे और ऊपर से एक ही बार में, तुम्हें पता है वो कितने ज्यादा एक्सपेंसिव है। जॉनी बोलता तुमने ऐसा नहीं बोला था कि मैं मतलब हंड्रेड थाउजेंड ईयर वाला जो ट्रेजर है उसे एक ब्लैक बैच के लिए खरीद सकता हूँ। जॉनी बोलता हाँ मैंने बोला था, पर मैंने ये नहीं बोला था कि अपने पैसे को ऐसे बेमतलब के लिए वेस्ट करो। जॉनी ऐसे कान बंद करे होते हैं। जॉनी बोलता है कि तुम तीन ट्रेजर्स को एक ही बार में मांग रहे हो, अगर तुम्हारे पास रेड बैच नहीं है, मतलब रेड बैच नहीं है, तो तुम उन्हें नहीं पा सकते हो, नहीं खरीद सकते हो। जॉनी बोलता है एक्चुअली मेरे को सिर्फ एक वेलवेट मतलब क्रिशांत इमम चाहिए, मेरे पास तीन ब्लैक बैजेस और टू हंड्रेड पर्पल वंस हैं, ये काफी होंगे है ना। जैनो चुप होता है। जॉनी बोलता है कि कितना ज्यादा पावरफुल होऊंगा मैं अगर मैं फाइव रिंग्स वाला बन जाऊंगा तो, और जो मेरी सिचुएशन है वो थोड़ी सी अजीब है, मुझे ये भी नहीं पता कि मैं क्या बन जाऊंगा ब्रेक थ्रू के बाद, पर मैं ये फील कर सकता हूँ कि कुछ इंपॉर्टेंट चेंज हो जाएगा। जैनो बोलता है ठीक है यहाँ पे वेट करो, मैं जाता हूँ इनर कोर्ट में और पूछता हूँ। फिर ऐसे तीन बजे का सीन मतलब होता है, जॉनी बैठा होता है वेट कर रहा होता है कॉल का। फिर आठ बज जाते हैं। जॉनी सोच रहा होता है, इतना ज़्यादा लंबा टाइम कैसे लग रहा है उन्हें? क्या उनके पास है नहीं? तभी कोई बोलता है कि डोर को ओपन करो। जॉनी बोलता है, प्रोफेसर तुम वापस आ गए हो। तभी जॉनी हैरान हो जाता है, वहाँ पे जैन हुआ, शूला और डीन तीनों होते हैं। नहीं, शूला देख रहा होता आगे की तरफ़। जॉनी बोलता है, मास्टर शू, हेड मास्टर तुम भी सभी यहाँ पे क्या कर रहे हैं? शूला बोलता है कि तुमने मेरे को क्यों नहीं बताया इसके बारे में कि तुम ब्रेक थ्रू करने लगे हो? ये बहुत बड़ी चीज है। क्या ये तुम सोच रहे हो कि मैं कुछ ज्यादा बूढ़ा हो गया हूँ तो तुम मेरे को तंग नहीं करना चाहते हो? जॉनी बोलता है, ऑफकोर्स नहीं, मैं मतलब हाँ तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। शूला बोलते कि हमेशा एक रूल था शर्क और टांग सेक्ट में, तुम्हें परमिशन चाहिए होती दोनों स्कूल से, और मतलब अगर तुमने ten thousand year old herb use करनी है, और उन्होंने एग्री की कि वो तुम्हें सेल कर देंगे। तुम्हारे पास कोई भी स्पेशल क्वालिफिकेशन नहीं है, पर तुम अगर फ्यूचर लीडर ऑफ फ्रेटर्निटी के तो वो ऐसा करेंगे ही। जाओ टांग जाओ यांग हेल्प करेंगे उनको पे करने के लिए, और जो रेस्ट होगा पैसा वो फ्रेटर्निटी हैंडल कर लेंगे। तुम थोड़ा फिर बाद में हमें पे बैक कर सकते हो, और वो होगा टोटल सिक्सटीन बैजेस, मतलब ब्लैक बैजेस। जॉनी बोलता है सिक्सटीन। डीन बोलती है कि जो सी god है उसने मीटिंग की एक आउटर कोर्ट के स्टूडेंट के लिए, मतलब स्पेशल तुम्हारे लिए मीटिंग हुई सी god पे, तो सोलह बैजेस कंपेयर में कुछ भी नहीं है कंपैरिजन में। मास्टर शू ने सब कुछ किया जो भी वो कर सकता था, इन्हें शुक्रिया बोलो। जॉनी हैरान हो जाता है और नीचे झुक के बोलते थैंक यू मास्टर शू और थैंक यू हेड मास्टर और प्रोफेसर, मैं तुम्हें जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करूंगा। फिर ऐसे मंडे की अर्ली मॉर्निंग का सीन दिखाता है। लांसानी और मास्टर शू जो थे वो शैनलू स्टार की तरफ जा रहे थे। ऐसे तो मास्टर शू ने ऑलरेडी कन्विंस कर दिया था सी god को, पर वो लांसानी के साथ जा रहा था उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। जैनो देख रहा होता आगे की तरफ। डीन बोलते वो चले गए हैं। जैनो बोलता हाँ। वो बोलते कि मेरे को फीलिंग आ रही है कि जब वो वापस आएगा तो कुछ ज्यादा चेंजेस आएंगे उसके अंदर। डीन बोलते ये ऑब्वियस नहीं है, तीन one hundred year old treasures यार कभी वन थाउजेंड मतलब वन हंड्रेड थाउजेंड कर दे रहे हैं, कभी ये कर दे रहे हैं, well one hundred thousand year old है। तुम ऐसे इसे तंग करते रहते हो, मतलब कुछ ज्यादा इसके ऊपर फोर्स ही कर रहे हो एक तरह से, तुम्हें डर नहीं कि वो मर जाएगा। जैनो सोच रहा होता है कि इसकी फाइव रिंग्स जो होंगी वो नॉर्मल लोगों की तरह प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हम, उसका जो परफॉर्मेंस होगा फाइनल एग्जाम में वो सभी को हैरान कर देगा। वो सोच रहा होता है कि लियू होंग इतना ज्यादा टाइम हो गया, तुम अभी मेरे को फॉरगिव नहीं कर रहे हो। वो फिर ऐसे बोलता है डीन को कि लियू होंग दस साल हो गए हैं, तुमने सब कुछ देखा है कि मैंने क्या किया है दस सालों के लिए, मेरे को मेरी गलतियां तंग करती थी, मतलब दस सालों के लिए मुझे पता है जो मैंने किया वो गलत किया है, प्लीज क्या तुम मुझे टाइम दे सकते हो, तुम जितना मर्जी लंबा टाइम ले लो मेरे को माफ करने के लिए, मैं वेट करूंगा। डीन चुप होती है पहले, फिर बोलती है कि तुम यहाँ से चले जाना चाहिए, तुम्हारे पास कुछ एक्सपेरिमेंट नहीं है जो तुमने करने टांग सेट के साथ। जैनो बोलता हाँ मैं जा रहा हूँ। डीन वैसे चुप होती है और आगे की तरफ ऐसे घूरे जा रही होती है चुपचाप ही। फिलहाल जा रहा होता है रास्ते में सैनलुओं पे। शूला बोलता है हंसते हुए कि रिलैक्स हो जाओ बच्चे, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि हम साथ में जा रहे हैं कहीं पे, ये परफेक्ट टाइम है तुमसे बात करने के लिए फ्रेटर्निटी के बारे में। तुम्हें पता है क्या क्राइटेरिया होता है एक फ्रेटर्निटी के मेंबर बनने के लिए? जॉनी बोलता है क्राइटेरिया, जो पर्सन होते हैं फ्रेटर्निटी के वो वो होते हैं जो कि एटर्निटी के साथ कनेक्टेड होते हैं, वो ऐसे पर्सन होते हैं जो उसे प्रोटेक्ट करेंगे, वो ओरिजिन ऑफ लाइफ को हमारे प्लेनेट के ऊपर प्रोटेक्ट करेंगे। जब हम नए लोगों को लाते हैं तो हमारे पास सिर्फ एक ही क्राइटेरिया होता है और वो होता है कि उनकी एफिनिटी क्या है लाइफ के साथ। सभी के पास वाइटैलिटी होती है, वो हमारी बॉडी को बनाती है और डिटरमाइन करती है, और वो ये बताती है कि हम कितना ज़्यादा लंबा टाइम जिएंगे। साउल बीस्ट के पास भी वाइटैलिटी होती है, प्लांट्स के पास भी वाइटैलिटी होती है, जो रेयर फोर्जिंग मेटल्स होते हैं उनके पास भी वाइटैलिटी होती है बीस्ट की तरह सिमिलरली। जिस चीज को हम एफिनिटी बोलते हैं वो तब बनती है जब हमारी वाइटैलिटी होती है वो इस वर्ल्ड की वाइटैलिटी के साथ रेजोनेट करती है, मतलब साथ साथ में ही इफेक्ट होता है कुछ। हम ऐसे फिर आउटसाइड वर्ल्ड के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और रेजोनेट कर सकते हैं उसके साथ। तुम इसलिए चूज किए गए क्योंकि हमने तुम्हारी तरह वाइटैलिटी किसी की भी नहीं देखी। तुम जैसे वर्ल्ड के साथ इंटरेक्ट करते हो हमने वो कभी नहीं देखा। तुम्हें कुछ भी नहीं करना है। वाइटैलिटी मतलब तुम्हारे अराउंड में होती है हर टाइम। जो फ्रेटर्निटी वो बहुत ज़्यादा यूनिक रोल प्ले करती है फेडरेशन में। जब तुम मेरा प्लेस ले लोगे तो तुम काउंसलर बन जाओगे और लीडर बन जाओगे सी गॉड्स का, पर तुम्हें इंचार्ज फिर भी रहना ही है फ्रेटर्निटी का। तुम्हें एटर्नल ट्री को प्रोटेक्ट करना है और इन्वेडर्स के साथ फाइट करनी है, अपनी लाइफ्स को भी रिस्क में डालना है अगर ऐसा कुछ होगा तो। जानी बोलता है ठीक है। सो गाइस एपिसोड नंबर 118 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, भी फिर भी लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।